हेलो बच्चों आज बात करेंगे कि रात को स्टडी करने का बेस्ट तरीका क्या है, क्योंकि कई बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि मैं सुबह पढ़ूं कि शाम पढ़ूं कि रात पढ़ूं। और कई लोगों के साथ तो मम्मी और पापा ही टाइट करके रखते हैं उनको कि भाई सुबह 4 बजे जगा दिया, अब कहाँ बैठ के पढ़ो। अब वो किताब खोले रहते हैं, खुली किताब है, आंखें खुली हैं और दिमाग सो रहा है, और कभी कभी तो झटके भी आते हैं नींद के। तो 4 बजे मम्मी लगी हुई है कि नहीं बेटी को उठा देना है, बेटे को उठा देना है, बच्चे को उठा देना है, 5 बजे लगा हुआ है। जबकि आप सुबह जब पढ़ रहे होते हैं और झटके ले रहे होते हैं नींद के, जिनकी सुबह उठने की आदत नहीं, तो भेजे में कुछ नहीं जाता, जाता नहीं, 2-3 घंटे आपके निकल जाते हैं, 4 से 6, 4 से 7। मम्मी पापा को लगता बहुत पढ़ाई की, लेकिन एग्जाम में नंबर हो जाते हैं ठन ठन गोपाल, ऐसे गायब होते हैं जैसे गधे के सर से सींग, क्योंकि मन तो लग नहीं रहा था, जबरदस्ती पढ़ रहे थे वहां पर। तो आप ये समझ लें कि कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको मॉर्निंग में ही पढ़ना है तभी आपको फायदा मिलेगा, या रात को ही पढ़ेंगे तभी फायदा मिलेगा। तो ये जो वीडियो है ये उन बच्चों के लिए है, वो किसी भी क्लास के हों, 12th के हों, 11th के हों, 10th के हों, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हों और रात को जग सकते हैं, यानी उनका जो हैबिट है रात को जगने का है, तो अगर रात को जग सकते हैं उनके लिए पढ़ाई करना बहुत आसान हो जाता है रात को, उनके लिए वीडियो है। और जो बच्चे सुबह जग सकते हैं वहां पे पढ़ाई कर लीजिए। तो रात आप ये कतई मत सोचिएगा कि कई लोगों ने बताया है कि मॉर्निंग में पढ़ के ही आप कामयाब होंगे या बड़े अच्छे नंबर लाएंगे। जी नहीं, पढ़ने से मतलब है, अगर आप रात को भी पढ़ेंगे तो भी आप शानदार नंबर लाएंगे। तो मम्मी पापा को भी ये बता दीजिए कि चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। होता भी क्या है कि आजकल शहरों में या मोबाइल फोन आने के बाद बहुत समय, बहुत बच्चों की आदतें पड़ जाती हैं रात को थोड़ा लेट नाइट सोने की, चाहे वो फेसबुक देख रहे हों, चाहे वो एक जमाने में, जमाना तो नहीं बोलना चाहिए, कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले पबजी में भिड़े हों, या अपने दोस्तों से बात कर रहे हो, लड़की लड़का हो जिनसे फ्रेंडशिप चल रही हो तो वहां लगे हुए हो, कहीं ना कहीं समय आपका जा रहा होता है रात को। तो कुछ हैबिट्स रहती हैं। अब समय जा रहा था, आदत बनी हुई थी, तो क्यों ना वो जो समय था उसको प्रोडक्टिव वे में लेके आ जाएं, क्यों ना आदतों को थोड़ा शिफ्ट कर दें, क्योंकि ये बहुत हाई टाइम है बेटा बोर्ड एग्जामिनेशंस को लेके। अब आप जो बचे हुए 3 महीने मोटे मोटे मैं बता रहा हूं, उसमें अगर रात को जग सकते हैं और पढ़ाई करें रात को बेहतर तरीके से, तो शानदार रिजल्ट आ जाएगा आपका, पक्का बता रहा हूं। और ये सोचने की आवश्यकता ही नहीं है सर बच्चों आपको कि भाई इतना समय निकल गया तो अब ऐसा हो पाएगा कि नहीं। अरे बिल्कुल हो पाएगा, क्यों नहीं हो पाएगा। बस आपको यही करना है कि अब जो समय हाथ में है, आज से अभी से, उसको कंस्ट्रक्टिव मैनर में बहुत ही शानदार तरीके से यूज करना है और रात को जबरदस्त स्टडी करनी है। इसीलिए वीडियो मैं लेके आया हूं। और देखिए बात करते हैं, बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। देखिए रात को किस तरीके से बेहतर स्टडी कर सकते हैं, बस मन में ये ठान लेना है आपको कि मुझे पढ़ना है।
और बाकी मैं बातें आपको बताता हूं। जब मन में ये डिसाइड कर लेंगे कि आपको पढ़ना ही है तो देखिए कमाल होना ही होना है, फिर तो फिर क्या हो रहा है, फिर तो कमाल होना पक्का है। तो बोर्ड एग्जाम्स क्योंकि अब ये आ गए, ये हाई टाइम है, अगर अभी आप ढीले पड़ जाएंगे तो रिजल्ट ढीला ही आएगा, समझ लीजिए। तो आप ढीले अब नहीं पड़ सकते, वो समय नहीं बचा है कि आप 15 दिन, 1 महीने, 2 महीने वेस्ट करें, फिर अंत में एकदम इमरजेंसी वाली सिचुएशन में आप सोचे कि बॉडी बिल्डअप कर लें, नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा, अब टाइम वेस्ट करने का मौका नहीं है, अब शुरू हो जाओ बेटा। 12th के हो, 11th के हो, 10th के हो, शुरू हो जाओ, पढ़ना शुरू करो। इस चिंता, इस दिमाग में मत रखो कि एग्जाम डिले हो जाएगा तो बड़ा समय मिल जाएगा, पेपर 0 ईयर हो जाएगा, ये सब कितना होगा नहीं होगा इसके चांसेस मैं बताता भी रहता हूं, बहुत ज्यादा है नहीं, कम है नहीं है कह लो। तो आप जुट जाओ बस, अब शुरू हो जाओ। तो बोर्ड एग्जाम्स रात में पढ़ाई करने का बेटा बेस्ट तरीका क्या है ये मैं बताऊंगा आपको, और आप फॉलो कीजिए, आपको बहुत ट्रेमेंडस फायदा होगा, 100% फायदा होगा इससे आपका। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है मेरे पास आपको बताने के लिए। तो सबसे पहली बात, रात को पढ़ने के फायदे। देखिए, अगर आप रात को जग सकते हैं तो कुछ बड़े सॉलिड फायदे हैं इसके, और सबसे बड़ा फायदा आपके सामने जो आता है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं मिलता आपको। रात को कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं। स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस मॉर्निंग चल रही होती हैं, और कई बच्चे अगर ऐसा मान ले या कहते हैं कि स्कूल के ऑनलाइन क्लासेस में बहुत ज़्यादा गेन नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर भी ज़बरदस्ती कई बच्चों को ऑनलाइन अटेंड करनी पड़ती है। घर वाले भी हैं, पुश कर रही मम्मी करो करो करो, नहीं खाना नहीं मिलेगा। <laughs> तो उस सिचुएशन में रात को स्कूल खोल के ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो रही होंगी, तो एक तो आप सेल्फ स्टडी करेंगे, और अपनी सेल्फ स्टडी से ही कमाल होता है, बाकी सब तो अपनी सेल्फ स्टडी से ही कमाल और धमाल होता है, बाकी जो स्टडी करते हैं वो तो खाना पूरी चल रही होती है। तो कोई डिस्टर्बेंस नहीं मिलेगा आपको। यहां तक कि आपका बहुत सारे दोस्त एकदम हाइबरनेशन में होंगे, सो रहे होंगे प्यार से, और आप उस समय मेहनत कर रहे होंगे। तो ध्यान रखिए, कमाल होने वाला है। कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई नॉइज नहीं, कोई अतिथि नहीं आ रहा होगा, कोई गेस्ट नहीं आएगा रात को 2 बजे आपके पास कि खटखटा रहा है, भाई मैं चाय पीने आया हूं। <laughs> ऐसा तो होने वाला नहीं। साथ में ट्रक चौपो पौपो जो दाएं बाएं की सड़कों की आवाजें हैं वो सब नहीं आएंगी। ये सब चीजें फायदा रहता है। साथ में मम्मी कोई काम नहीं बताएंगी रात को 2 बजे कि जाओ ये कर दो वो कर दो, या पापा कुछ आपको हड़का नहीं रहे होंगे 2 बजे कि पढ़ते नहीं हो तुम, कितनी बार तुमसे बोला। ये सब डायलॉग शाम को रात लेट 7-8 बजे तक डिलीवर हो चुके होंगे आपको। तो रात को मम्मी पापा भी आपको मॉरल साइंस का इंजेक्शन नहीं लगा रहे होंगे, बस आपको दिमाग लगाना है कि आपके लिए सही गलत क्या है। तो बेटा कोई भी नॉइज लेवल नहीं मिलेगा, कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं बेटा कि वेरी इंपॉर्टेंट जो मैं सजेस्ट करता हूं कि आपकी पढ़ाई रात को 9 से 2 बजे के बीच होनी चाहिए।
कई लोग कहते हैं सुबह 4 बजे तक पढ़ो, अगर आप पढ़ सकते हैं तो बिल्कुल पढ़ो, लेकिन नॉर्मल मैंने क्या देखा है कि 2 बजे के बाद नींद के झटके भारी मात्रा में आते हैं। अगर आपको नहीं आते हैं then you can move to till 4 PM, 4 AM, otherwise 2 बजे तक 9 से 2 बजे तक पढ़े। और यहां पर देखेंगे आपको पूरा 5 घंटे का बहुत ही सॉलिड, बहुत ही एकदम गोल्ड, शानदार समय मिल जाता है जो आप यूज करने वाले हैं और करेंगे और अपना सॉलिड रिजल्ट लेके आएंगे। तो 5 घंटे का समय है। साथ में बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान रखनी चाहिए बेटा, कि रात को पढ़ने का कतई मतलब नहीं है कि सोना कम कर दीजिए या सोना बंद कर दीजिए। बंद तो कर ना पाएंगे, घटाते चले, अगर घटाते जाएंगे तो फटीग हो जाएगा, थक जाएंगे आप, मन नहीं करेगा। ये तो एक दिन का प्रोसेस नहीं है, कम से कम बोर्ड एग्जाम तक, नेशन तक तो चालू करेंगे ना। तो अपनी जो स्लीप है वो 2 से 9 AM मोटा मोटा लिखा, दिन में आप पावर नैप ले सकें, बताता हूं अभी आपको, तो दिन में भी घंटा भर मार दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 6 से 7 घंटे की स्लीप एक ह्यूमन बॉडी को नॉर्मली चाहिए होती है एक्टिव दिन बिताने के लिए, प्रोडक्टिव दिन बिताने के लिए। तो ये कतई मत सोचिए कि अगर 6 घंटे 7 घंटे सोते हैं तो आप टाइम वेस्ट करते हैं। अपने आप को क्रिटिसाइज नहीं करना है। आप 6-7 घंटे सोते हैं तो अपने माइंड को, अपनी बॉडी को रिजुनवेट करते हैं, तैयार करते हैं कि बचे हुए घंटे में शानदार प्रदर्शन कर सके आप। तो इसलिए 6 से 7 घंटे की स्लीप बहुत जरूरी है, कम से कम इतनी स्लीप करें। और मेरा जो मुझे लगता है 9 से 2, रात को 9 से, उससे पहले डिनर ले लें अपना, रात को 9 से 2 बजे तक की पढ़ाई करें, मोटा मोटा 5 घंटे की पढ़ाई आराम से निकल पाएगी। और देखिए मैं बातें बताता हूं, बहुत ही शानदार, एकदम आपके लिए आसान है चीजें करना। How to study at night, तो बात हमने ये देखी कि भाई ऐसे करना है, 9 से 2 पढ़ना है, लेकिन पढ़ें कैसे? तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें। पहली बात, जब आप पढ़ने बैठिए बिल्कुल, तो सबसे पहली चीज दिमाग में ये होनी चाहिए कि जिसे बोलते हैं सेल्फ डिसिप्लिन, कि मुझे पढ़ना है, ये दिमाग में होना जरूरी है। क्योंकि रात को जब डिस्टर्बेंस नहीं होता, डिस्ट्रैक्शंस नहीं होते, तो अच्छे काम भी बड़े शानदार तरीके से किए जा सकते हैं और बुरे काम भी बड़े शानदार तरीके से किए जा सकते हैं। समझ रहे हैं ना? क्योंकि कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं। तो आपको डिसिप्लिन में रहते हुए मेंटली ये स्ट्रांग होना है कि मेरे पास ये जो गोल्डन पीरियड है उसे मैं रिजल्ट में तब्दील कर दूंगा, बोर्ड एग्जामिनेशन तक हिलूंगा नहीं, ऐसी की तैसी। तो आप जब ये डिसाइड कर लेंगे कि आपको करना ही है तो ये होना ही है, चिंता की कोई आवश्यकता ही नहीं। तो टारगेट करिए प्लान, यानी रात को जो पढ़ाई करने जा रहे हैं उसकी प्लानिंग हो कि मुझे आज इस चैप्टर का इतना पार्ट या ये चैप्टर मुझे खत्म कर देना है। और ध्यान रखिए, टारगेट बहुत हैवी मत बनाइए कि किताब ही खत्म कर देनी है। तो आपका टारगेट ऐसा होना चाहिए जो अच्छा खासा भी हो, लेकिन आपको आपको डीमोटिवेट भी ना करे। आप एक चैप्टर पकड़ लीजिए, उसको खत्म करना दिमाग में बना लीजिए और प्लान रहे कि मुझे यहां से यहां तक करना है, 2 सब्जेक्ट पिकअप कर रहे हैं। ऐसा ना हो 4-4 5-5 सब्जेक्ट करने की कोशिश करें ना, 2 सब्जेक्ट पिकअप करें और अच्छे से करें। तो टारगेट हो आपके पास और आपके पास उसकी प्लानिंग होनी चाहिए। Less books and distractions on table, जिस भी टेबल कुर्सी पर पढ़ते हैं वहां पर जो किताबें आपको पढ़नी है केवल उस टेबल पर वही किताबें रखें। मान लीजिए ये टेबल है तो इस टेबल पर वही बुक्स रखें जो आपको पढ़नी है, वही चीजें रखें जो आप इस्तेमाल करेंगे, उसके अलावा बाकी चीजें नहीं रखें। वो डिस्ट्रैक्ट करेंगे, आप देखेंगे उसको बार बार और टाइम वेस्ट होगा और दिमाग भी डिस्ट्रैक्ट होगा। तो टेबल पर या जहां भी पढ़ाई कर रहे हैं वही चीजें लेके बैठे जिनको उस समय इस्तेमाल करना है या पढ़ना है, और देखिए कितने बढ़िया तरीके से आप काम कर देंगे। प्रॉपर लाइट, कई बच्चे अपने रूम में, पढ़ाई के रूम में लाइट बहुत कम रखते हैं, ऐसा कतई नहीं करना है। लाइट अच्छी खासी रखिए, बिल्कुल कहीं से ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कुछ ये दिन है कि रात, ऐसा समझ लीजिए। टेबल लैंप यूज करते हैं तो और अच्छी बात, आप फोकस कर दीजिए टेबल लैंप को अपनी किताब के ऊपर और शानदार तरीके से पढ़ाई कीजिए। कहने का एक मतलब है कि लाइट को डिम नहीं रखेंगे, कम नहीं रखेंगे। ऐसा नहीं लगेगा कि उदासी उदासी है। You have to be आपको पूरी तरीके से चार्ज रहना है पॉजिटिव एनर्जी के साथ। तो आप थकेला नहीं महसूस करें खुद अपने आप को, ये ना सोचे अरे उदासी आ रही है, ना ना ना, ना, ऐसा नहीं करना है। साथ में कुछ हल्के फुल्के अगर आपको नींद आती है, कुछ कॉफी बना के रख लीजिए, चाय बना के रख लीजिए, थोड़ा थोड़ा चाय लेते रहिए, हल्के फुल्के बिस्कुट ले लीजिए तो खाते रहिए। ऐसा भी ना हो इतने बिस्कुट ले लें कि खाते ही खाते पड़े, ऐसा नहीं। जब आप नींद महसूस करें और आदत बन जाएगी तो उसकी भी जरूरत नहीं पड़ेगी साहब। तो प्रॉपर लाइट होनी चाहिए। Sleep pattern and 7 hour sleep, मैंने बताया कि 6 से 7 घंटे का नींद चाहिए आपको। और जो स्लीपिंग पैटर्न है, मतलब जो फिक्स टाइम है, जैसे रात को 2 से लेके सुबह 9 बजे तक सोए, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि ऑनलाइन की जो क्लासेस हो रही हैं स्कूल से, वो 9 बजे मान लो शुरू हुई, तो वैसे भी आप देख रहे होंगे 8:30 8:45 पे मम्मी जगाती, भैया कर लो क्लास तुम। ऐसा नहीं कि सुबह 6 बजे उठ के आप डट जाते हैं नॉर्मल कंडीशन में। तो आप सो लीजिए, रात को तो पढ़ ही रहे हैं, 9 बजे से नहीं होती 8:30 बजे होती है तो उससे पहले उठ जाइए, जब भी होती है मॉर्निंग 8 बजे होती है तब उठ जाइए। लेकिन स्लीपिंग पैटर्न यानी 2 बजे सोते हैं और 8 बजे उठते हैं, तो रोज 2 बजे सो के 8 बजे उठिए, जिससे ये पैटर्न बॉडी समझ जाए, तो बॉडी खुद ये फॉलो करने लगेगी। कुछ समय बाद 10, 15, 20 दिन बाद खुद एडजस्ट कर जाएगी। और अगर पैटर्न नहीं बनाएंगे, जब मन आया सो गए, तो इस पैटर्न से आपका डे बहुत खराब होगा, आप फ्रेश नहीं फील करेंगे, क्योंकि बॉडी समझ ही नहीं पाएगी कि आप उसके साथ क्या करना चाहते हैं। जब नींद आती तब सो जाते हैं, सुबह सो जाते हैं, दोपहर सो जाते हैं, रात सो जाते हैं, सोते रहते सोते रहते।
ऐसा नहीं, एक पैटर्न फॉलो कीजिए और बॉडी आपके साथ ट्यून अप हो जाएगी, टोन अप हो जाएगी और देखिए कमाल होने लगेगा, दिमाग भी टोन अप हो जाएगा आपका। आगे बात समझते हैं, लेस फूड एट नाइट। रात को पढ़ाई करने जब 9 बजे जा रहे हैं तो ऐसा ना हो कि 8-10 पराठे ठूस लें। अगर ज्यादा लोड कर लेंगे तो पेट फिर सारा जो ब्लड सर्कुलेशन है पेट में ही चला जाएगा, दिमाग नहीं चलेगा, नींद आ जाएगी, घंटे भर के अंदर सो जाएंगे आप। तो आप रात को कम से कम खाएं जहां तक हो सके और पढ़ाई करें। सुबह नाश्ता कीजिए ना एकदम राजाओं की तरह, ब्रेकफास्ट लाइक ए किंग, खूब ठूसिए, 4 पराठे की जगह 8 पराठे खाइए, कोई टेंशन की बात नहीं है, है ना। तो ये आप कर सकते हैं लेस फूड एट नाइट। और रात को पढ़ने के फायदे हैं क्योंकि डिस्ट्रैक्शंस होता नहीं है, कमाल देखिए क्या हो जाएगा। और एक खास बात बताता हूं, मेरे हिसाब से आपको करना क्या चाहिए बेटा, कि रात को जो स्टडी करिए ना वो रिवीजन पैटर्न में ज्यादा कीजिए। भाई जो भी पढ़ा या पढ़ रहे हैं दिन में, ऐसा नहीं सोचना है कि रात को ही 5 घंटे पढ़ लिया छुट्टी। ये तो रात को कैसे पढ़ें, बाकी दिन में भी कुछ घंटा 2 घंटा 3 जो भी मौका मिलेगा पढ़ेंगे ही ना, तो वो तो पढ़ेंगे ही। रात को जहां तक हो उसका अच्छा खासा हिस्सा रिवीजन में रखिए, क्योंकि रात में कभी कभी क्या होता है, मान लीजिए बहुत ही टफ टॉपिक लेके बैठ गए, मैथ्स का इंटीग्रेशन जो पढ़ा ही नहीं है, जो आपको पसंद कम आता है, मुश्किल लगता है, और 2 सवाल आपने लगाए और नहीं निकले, 10th का बच्चा कोई हार्ड टॉपिक लेके बैठ गया, ट्रायंगल लेके बैठ गया, 2 ट्रायंगल बनाए और निकल नहीं रहे, दिमाग थकने लगा, और उस थकान में आप ऐसे ऐसे कर रहे हैं और झटके में नींद आने लगी, अरे छोड़ो यार, हो तो कुछ रहा नहीं। तो आपको रात को युद्ध नहीं लड़ना है, आप रात को एकदम से वो टॉपिक पकड़िए जो पढ़ चुके हैं, इनको रिवीजन करना है, मक्खन की तरह रिवीजन हो जाएगा। जैसे नदियों में पानी बहता है उस तरीके से काम हो जाएगा, दिमाग को लगेगा ही नहीं लोड दे रहे, हंसते खेलते चीजें बनती चली जाएंगी, आप करते चले जाएंगे। पॉइंट is this कि रात को हैवी टॉपिक्स एकदम से पिकअप नहीं कर लेने हैं शुरू में, आपको पहले आदत डालनी है, सरल टॉपिक्स लीजिए और रिवाइज कीजिए मेरे हिसाब से, क्योंकि एग्जामिनेशन में नंबर बिना रिवीजन के नंबर बेहतर नहीं लाए जा सकते। तो रिवाइज करेंगे तो आपको बहुत शानदार रिजल्ट मिलेंगे। और जो क्लास जैसे 11th 12th के बच्चे हैं, अगर मैथ फिजिक्स के बच्चे हैं तो उनके लिए हमारे पास एक स्पेशल कोर्सेज भी हैं क्लास 12th and 11th के मैथ फिजिक्स के, रिवाइज विद एग्जाम बूस्टर, जो आपको 95% लाने में मदद करते हैं क्लास 12th का मैथ फिजिक्स और क्लास 11th का मैथ फिजिक्स। अगर आप मैथ फिजिक्स दे रहे हैं तो Arvind Academy app को डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और अपने पढ़ाई को एक नया लेवल दे सकते हैं। सारे वीडियो लेक्चर्स भी हैं, बहुत कुछ है, और साथ में लाइव डाउट क्लासेस भी हैं, रोज शाम को मिलेगी, जहां पे आपको कोई डाउट है तो आप क्लियर भी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से वीडियो काफी इफेक्टिव रहा होगा आपके लिए। Thank you very much, wish you all the best. पसंद आने पे लाइक कीजिए, चैनल को, Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और रात को पढ़िए, जम के पढ़िए। कई लोग कहते थे ना रात्रि जागरण, हम लोग के समय में बोलते थे रात्रि जागरण चल रहा है, जैसे माता जी का जागरण होता तो रात्रि जागरण। आखिर पढ़ाई भी तो पूजा है, कस के कीजिए। Thank you very much, wish you all the best.